हेलो गाइज, वेलकम बैक। स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल BOTANY LECTURES में। गाइज आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे बीएससी सेकंड सेमेस्टर, ध्यान दीजिएगा BSc second semester botany subject का पहले यूनिट का, यानी कि ब्रायोफाइटा वाली यूनिट से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, यानी कि ऑप्शनल टाइप के जो क्वेश्चन आएंगे उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और यह ये जो क्वेश्चन है ये sidharth University में, क्योंकि ऑब्जेक्टिव टाइप का होता है सेकंड सेमेस्टर, फोर्थ सेमेस्टर और सिक्स सेमेस्टर का, तो इस वजह से ये सेकंड सेमेस्टर वालों का जो क्वेश्चन, अ, मीन्स पेपर आना है वो कैसे आएगा, ऑब्जेक्टिव टाइप का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएगा sidharth University में। तो ये क्वेश्चन उसी बेसिस पर है। हालांकि जो नीट की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी अदर, अ, कंपटीशन का एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी BOTANY का ब्रायोफाइटा के ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। तो ये मत सोचिएगा कि सिर्फ और सिर्फ सेकंड सेमेस्टर बीएससी वालों के लिए ही है, ठीक है।
तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन आपको मैं बताता हूँ। In which of the following group would you place a plant which produces spores and embryo but lack seeds and vascular tissue. इनमें से कौन सा ग्रुप है जिसमें स्पोर्स पाया जाता है और एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, लेकिन उसमें सीड नहीं पाया जाता और वैस्कुलर टिश्यू नहीं पाए जाते। वही ऑप्शन आपको चूज करने होंगे, ठीक है। पहला ऑप्शन दिया है bryophytes, दूसरा ऑप्शन दिया है टेरिडोफाइट्स, तीसरा एल्गी, चौथा जिम्नोस्पर्म। अब ध्यान से समझिएगा, bryophytes ऐसे मेंबर्स होते हैं जिनमें स्पोर्स और एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, लेकिन सीड और वैस्कुलर टिश्यू जाइलम फ्लोएम का फॉर्मेशन नहीं होता। टेरिडोफाइटा ऐसे मेंबर होते हैं जिसमें सीड्स का फॉर्मेशन तो नहीं होता, लेकिन वैस्कुलर टिश्यू का फॉर्मेशन होता है, ठीक। पहला, अ, जो डी नंबर यहाँ पर दिया है वो टाइपिंग करने में मिस्टेक हुआ है, ठीक है, पहले सी होना चाहिए था। एल्गी, एल्गी ऐसे मेंबर होते हैं जिसमें स्पोर्स का फॉर्मेशन तो होता है लेकिन एम्ब्रियो का फॉर्मेशन नहीं होता, सीड का फॉर्मेशन नहीं होता, वैस्कुलर टिश्यू का फॉर्मेशन नहीं होता, और जो स्पोर बनते हैं वो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भाग लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, ठीक। अगला है जिम्नो। जिम्नो ऐसे मेंबर होते हैं जिनमें स्पोर्स भी बनते हैं, एम्ब्रियो भी बनता है, सीड भी बनते हैं और वैस्कुलर टिश्यू भी बनते हैं, ठीक, सारी चीज़ें पाई जाती हैं। अब क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कौन सा मेंबर है, ठीक है, इनमें से कौन सा मेंबर है जिनमें लैक होता है सीड और वैस्कुलर टिश्यू, तो वो हो जाएगा राइट आंसर bryophytes.
दोस्तों अगला क्वेश्चन है most bryophytes require a damp. ज़्यादातर सभी bryophytes को क्या चाहिए होता है, डैम्प हैबिटेट की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि लगभग वाटर की ज़रूरत पड़ती है। क्यों? क्योंकि उसमें डू नॉट हैव क्यूटिकल, क्योंकि उसमें क्यूटिकल लेयर नहीं होती, इसलिए ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। They lack gametangia to protect their developing embryo. Developing embryo के लिए क्या होता है इसमें, इसमें गैमेटेंजिया लैकिंग होता है, नहीं पाया जाता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगला है दियर स्पोरोफिटिक जनरेशन, इनके जो स्पोरोफिटिक जनरेशन होती हैं वो क्या होती है, वैस्कुलर टिश्यू नहीं पाई जाती है और डिपेंड होती है गैमेटोफाइट पे। ये ऑप्शन बिल्कुल सही है, लेकिन सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा है वो हमको लगाना है। अगला यहाँ पर ऑप्शन दिया है flagellated sperms must swim to the fertiliser. Egg से फर्टिलाइज होने के लिए जो इसका स्पर्म्स होता है यानी एंथ्रोजॉइड, वो क्या करता है, फ्लैजिलेटेड होता है और आसानी से स्विम कर सके, इसलिए इसको डैम की ज़रूरत पड़ती है, यानी कि वाटर की ज़रूरत पड़ती है, मॉइस्चर की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए इसको एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम बोलते हैं। तो यही ऑप्शन क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा, डी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, of all the land plants bryophytes alone have independent dot dot and attached dependent dot dot. तो इनमें से कौन सा ऑप्शन है वो आपको देखना है। पहले of all the land plants bryophytes alone have independent sporophyte, बिल्कुल भी नहीं, स्पोरोफिटिक जनरेशन इंडिपेंडेंट नहीं होती, क्या होती है, गैमेटोफिटिक जनरेशन होती है। तो आइए ऑप्शन में देखते हैं कौन सा है। सी नंबर, नंबर ऑप्शन में gametophytic independent and dependent sporophytic होगी। तो option number, in the life cycle of moss which of the generation is dominant. Moss की लाइफ साइकिल में कौन सी इसमें जनरेशन है जो डोमिनेंट होती है, haploid gametophyte, diploid gametophyte, haploid sporophyte, diploid sporophyte. तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हैप्लॉइड गैमेटोफाइट। गैमेटोफाइट जनरेशन जो होती है वो डोमिनेंट फेज में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, when a moss spore land on an appropriate site it germinate into the first stage of the gametophyte called. Gametophytic की फर्स्ट जो जनरेशन जर्मिनेट करती है और बनती है उसे क्या कहते हैं? अगर कोई स्पोर मास का क्या करता है, जर्मिनेट करता है, तो जो पहली स्टेज होती है उसको हम क्या कहते हैं? एंथ्रीडियम। क्या सबसे पहले इनमें से एंथ्रीडियम का फॉर्मेशन होता है? नहीं। दूसरा राइजोइड, बिल्कुल भी नहीं। तीसरा थैलस, ये भी नहीं है। तो क्या हो जाएगा option number C number option right हो जाएगा, यानी कि प्रोटोनीमा। यहाँ पर टाइपिंग में मिस्टेक हुई है, डी पहले हो गया सी बाद में। तो राइट आंसर आप क्या लगाएंगे, protonema is the right answer. Protonema सबसे पहले जर्मिनेट करता है, जर्म ट्यूब बनता है और प्रोटोनीमा कहलाती है वो स्टेज। गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा six number, bryophytes grow in habitat that are dry. ऐसा कौन सा हैबिटाट है जहाँ पर ब्रायोफाइट क्या करते हैं, ग्रो करते हैं? Dry, moist, salty, marshy. Dry स्थान पे ब्रायोफाइट तो हो ही नहीं सकते, कतई नहीं हो सकते। अगला है मॉइस्ट, यानी कि जहाँ पर मॉइस्चर हो, पानी की मात्रा हो, ठीक। अगला है साल्टी, साल्टी एरिया में भी ग्रो नहीं कर सकते। मर्सी, दलदली एरिया में भी ग्रो नहीं कर सकते, सड़ जाएंगे। तो बचा क्या, मॉइस्ट, मॉइस्ट कंडीशन में पाए जाते हैं। अगला question, the root like and leaf like structures of a moss and the root and leaves of a vascular plant are known as, क्या कहेंगे? यानी कि जो रूट की तरह हो और लीफ की तरह स्ट्रक्चर हो मॉस का, उसको हम क्या बोलेंगे? एनालॉगस स्ट्रक्चर बोलेंगे, या फिर होमोलॉगस स्ट्रक्चर बोलेंगे, या वेस्टिजियल स्ट्रक्चर बोलेंगे, या फिर एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर बोलेंगे। तो इनमें से मैं आपको एक्सप्लेन करके अच्छे से बता रहा हूँ एनालॉगस क्या होता है, होमोलॉगस क्या होता है और वेस्टिजियल स्ट्रक्चर क्या होता है, इसके बारे में आपको अच्छे से मैं बता दे रहा हूँ। सो गाइज, पहले ये समझ लीजिए कि एनालॉगस स्ट्रक्चर होते क्या हैं, जिनका स्ट्रक्चर्स डिफरेंट डिफरेंट होता है। ठीक है, स्ट्रक्चर क्या होगा, डिफरेंट होगा, डिफर होगा, बट उनके फंक्शन कैसे होंगे, सेम होंगे, तो उसको क्या बोलेंगे, एनालॉगस ऑर्गन बोलेंगे या एनालॉगस स्ट्रक्चर बोलेंगे। अब सेम उसी का उल्टा हो जाएगा होमोलॉगस, जिनके स्ट्रक्चर्स क्या होंगे, सेम होंगे, बट उनके फंक्शन अलग-अलग होंगे, डिफरेंट होंगे, तो क्या हो जाएगा, होमोलॉगस स्ट्रक्चर हो जाएगा। ठीक, वेस्टिजियल स्ट्रक्चर क्या होते हैं, वेस्टिजियल स्ट्रक्चर में आ जाएगा अवशेष के रूप में, जिनका कोई फंक्शन अब नहीं रह गया है लेकिन बॉडी में पाए, पाए जाते हैं, तो उनको हम क्या बोलते हैं, वेस्टिजियल स्ट्रक्चर। ये समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो वेस्टिजियल के रूप में ऐसा कोई पार्ट होता नहीं है, लीफ और क्या बोलते हैं रूट, इस वजह से ये बिल्कुल भी नहीं होगा। एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर, एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर क्या होता है, जो एम्ब्रियो, एम्ब्रियो लेवल पे स्ट्रक्चर्स बनता है उसको बोलेंगे एम्ब्रियोनिक स्ट्रक्चर, जो कि यहाँ पर ऐसा कोई रोल नहीं है। तो बचा क्या, एनालॉगस स्ट्रक्चर ही होगा, यानी कि जिनके फंक्शन क्या होंगे, सेम होंगे, स्ट्रक्चर दोनों के अलग-अलग होंगे। ओके, आगे, in bryophytes embryonic development of the zygote takes place. Embryonic development, embryo का डेवलपमेंट जाइगोट के बाद या जाइगोट के साथ किस में होता है, एंथ्रीडियम में, कैप्सूल में, स्पोरोगोनियम में या फिर आर्चिगोनियम में। तो मोस्ट ऑफ द bryophytes में आर्चिगोनियम के अंदर ही एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, मियोसिस हो जाने के, मीन्स, जाइगोट बन जाने के बाद। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which one of the following bryophytes is commonly known as peat moss या बॉग मॉस। पीट मॉस और बॉग मॉस के नाम से कौन सा इसमें से ब्रायोफाइट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत कॉमन है। पोगोनेटम, पोलिट्राइकम, पोरेला, स्फैग्नम। तो राइट आंसर हो जाएगा स्फैग्नम। पोरेला, पोलिट्राइकम, पोगोनेटम, इनमें से कोई नहीं होगा। Question number 10, which of the following bryophytes have 5 rows of neck canal cells in the archegonium. Archegonium में 5 रो नेक कैनाल सेल की किस में पाई जाती है इनमें से, तो पोरेला में पाई जाती है, एंथोसेरास, स्फैग्नम एंड फ्यूनेरिया में नहीं होती है। ठीक, अगला question, a bryophyte differ from pteridophyte. Bryophyta pteridophyta से इनमें से किस करेक्टर पे डिफरेंट है? आर्चिगोनिया दोनों में पाई जाती है। Lack of vascular, vascular tissue, vascular tissue guys pteridophyta में होती है, ब्रायोफाइटा में नहीं होती, इसलिए यही राइट आंसर हो जाएगा। फ्लैजिलेटेड एंथ्रोजाइड दोनों में होता है। इंडिपेंडेंट गैमेटोफाइट ऐसा कुछ भी नहीं, जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा होना चाहिए उस, उसको आपको बताना था आंसर, तो ये भी राइट है। ठीक है, तो बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा।
गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा twelfth number, which one of the following is not correct statement for bryophyte. इनमें से कौन सा है, यहाँ पे इज और नॉट जोड़ लीजिएगा, ब्रायोफाइटा के लिए करेक्ट नहीं है। They lack tracheids and bristles, ये तो राइट है। दे आर फोटोसिंथेटिक, ये भी राइट है। अगला है देयर जाइगोट अंडरगोज मियोसिस, इसका जाइगोट क्या करता है, मियोसिस करता है। And there produce, there produce the sporophyte, और स्पोरोफाइट फॉर्मेशन करता है। यही गलत हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर यही माना जाएगा। ठीक, their spores germinate producing gametophyte, ये तो बिल्कुल सही है। तो राइट आंसर गलत कह रहा है, गलत आपको ढूंढना था तो यही गलत है, इसलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी नंबर। अगला है most economically important bryophytes among the following is, इनमें से कौन सा bryophytes के लिए क्या है इकोनॉमिकली सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो option number Funaria, mark-, Marchantia, Riccia, Sphagnum. Right answer हो जाएगा रिक्सिया, सबसे ज़्यादा इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है रिक्सिया। अगला हो जाएगा the development of sporophyte from gametophyte without gamete formation is called. Development of sporophyte from sporophyte का डेवलपमेंट गैमेटोफाइट से होता है, ठीक है, विदाउट गैमीट फॉर्मेशन, बिना गैमीट फॉर्मेशन के, तो इसको क्या बोलते हैं, एपोस्पोरी। और यही प्रोसेस उल्टा हो जाएगी, ध्यान दीजिएगा। अगर वो पूछे कि development of gametophyte from sporophyte, तो क्या हो जाएगा, एपोगैमी हो जाएगा। हेटेरोस्पोरी क्या होता है, टू डिफरेंट टाइप के स्पोर्स का फॉर्मेशन होना, microspore and megaspores is known as heterospory, ठीक है। आगे female gametangium of a bryophyte differ from that of a fungus in processing. किस प्रोसेस में फीमेल ऑफ ब्रायोफाइटा की गैमेटेंजियम क्या करती है, फंगस से डिफरेंट होती है। Large neck, a venter, jacket layer of sterile cells and a single egg cell. तो इंपॉर्टेंट क्या हो जाएगा सबसे ज़्यादा, jacket layer of sterile cells पाई जाती है bryophytes में, जबकि फंगस में नहीं पाई जाती। अगला क्वेश्चन हो जाएगा सिक्सटी नंबर पे, how many rows of cells are found in the archegonium in bryophyte. Bryophyta में कितनी रोज होती हैं सेल्स की, ठीक है, आर्चिगोनियम में सिक्स होती हैं, थ्री नहीं होती, फोर नहीं होती, फाइव नहीं होती, सिक्स होती हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। Spore mother cell in bryophyte is, spore mother cell Bryophyta में कैसी होती है, हैप्लॉयड, डिप्लॉयड, ट्रिप्लॉयड या टेट्राप्लॉयड, कितने प्लॉइडी होती है। स्पोर मदर सेल की बात कर रहा है तो स्पोर मदर सेल जो होती है वो हमेशा कैसी होती है, डिप्लॉयड फॉर्म में होती है।
नेक्स्ट हो जाएगा bryophyte, bryology is the study of, bryology जिस शाखा के अंतर्गत स्टडी किया जाता है उसको क्या बोलते हैं? Pteridophytes, fungi, algae and bryophytes. तो bryophytes हो जाएगा right answer. Question number 19, the archegoniophore of Marchantia. Marchantia का जो आर्चिगोनियोफोर होता है इज आल्सो नोन एज, क्या बोलते हैं उसको? फीमेल रिसेप्टिकल, कार्पोगोनियम या कार्पोसिफाइलम या आर्चिगोनियम। क्या बोलते हैं? कार्पोसिफाइलम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कार्पोसिफाइलम। नेक्स्ट हो जाएगा Riccia fluitans and Ricciocarpus natans are, यानी कि ये दोनों स्पीशीज क्या होती है, कैसी होती है? एक्वाटिक होती हैं, टेरेस्ट्रियल होती है, एपिफिटिक होती है या स्पोरोफिटिक होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा एक्वाटिक होती है। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, यही दोनों ज़्यादातर पूछा जाता है। इन रिक्सिया एंथ्रोजॉइड्स आर, रिक्सिया में एंथ्रोजॉइड कैसा होता है? Long, curved and multiciliate, short and without any flagella, elongated, curved and biflagellate, rod shaped and biflagellate. Right, right answer हो जाएगा गाइस इसका elongated, curved and biflagellate is the right answer. Which among the following shows, which among following shows maximum fertility, इनमें से कौन सा है जो सबसे ज़्यादा फर्टिलिटी शोज करता है ऑफ स्पोरोजिनस टिश्यू? पहला Riccia, Marchantia, Plagiochasma, Funaria. Right answer हो जाएगा रिक्सिया। ठीक, कैलिप्ट्रा डेवलप फ्रॉम, कैलिप्ट्रा का डेवलपमेंट कहाँ से होता है? Base of the archegonium, wall of venter, tissue of the archegoniophore, none of the above. Right answer हो जाएगा इसका वॉल ऑफ वेंटर। ये क्वेश्चन नंबर आपका हो जाएगा 23। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर क्या हो जाएगा 23, 22 हो गया यहाँ पर, 23 ये हो जाएगा, यहाँ पर 5 लिखा हुआ है, इसको सही कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 24, pseudoletters without thickening bands occurs. Pseudoletter होते हैं लेकिन विदाउट थिकनिंग बैंड के होते हैं, किस में होता है? Marchantia, Anthoceros, none of these. Option number D पहले आ गया, सी बाद में है, पोरेला। तो गाइस इसका राइट आंसर हो जाएगा एंथोसिरास में विदाउट थिकनिंग बैंड की होती है स्यूडोलेटर्स का फॉर्मेशन। ठीक, name any bryophytes which show Nostoc colonies. इनमें से कौन सा ब्रायोफाइट है जिसमें नास्टाक की कॉलोनी पाई जाती है, यानी ब्लू ग्रीन एल्गी का? तो रिक्सिया, मार्केंसा, स्फैग्नम इन तीनों में नहीं होती है। बचा क्या? एंथोसिरास में नास्टाक की कॉलोनी होती है।
सो गाइस, इस वीडियो में बस इतना ही, आज के लिए इतना ही। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 25 क्वेश्चन हमने आपके सामने रख दिए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल में पहली बार जुड़े रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को सभी दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा। जितने भी sidharth University से रिलेटेड किसी भी महाविद्यालय में पढ़ रहे हैं उन सभी छात्र छात्राओं के पास बीएससी सेकंड सेमेस्टर BOTANY का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर शेयर कीजिएगा। धन्यवाद आप सभी का।